सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए, तो कुमार जी ने और मैंने दो फिल्में आत्मा और अलोन साथ में प्रोड्यूस की हैं। तो आप समझ सकते हैं कि मेरी और उनकी बहुत बढ़िया दोस्ती है पिछले तकरीबन 4-5 साल से, और उसी की वजह से मतलब हर 2-3 दिन में एक दफ़ा तो बात होती ही थी, और हफ्ते में एक दफ़ा कम से कम वो मेरे घर पे भी आते होंगे। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि बहुत बढ़िया क्लोज दोस्ती है हम लोगों की दोनों की। तो जाहिर सी बात है हम फ़ोन पे बहुत सारी प्राइवेट ये वो कुछ भी बात कर सकते थे कॉन्फिडेंस के साथ कि भाई रिकॉर्डिंग की तो बात हो ही नहीं सकती। कुमार जी का ये चेक है 3 करोड़ का, अभी भी उनको कुछ देने बाकी हैं, ये उन्हीं का है, देख लीजिए क्या है उनकी कंपनी का नाम, वाइड फ्रेम पिक्चर्स। कोई ऐसा नहीं कि मैं कहीं से उठा के लेके आ गया हूँ।
ये बकाया चेक है उनका।
एक सेकंड
ये जरा दिखाइए ना सर,
वो मैं एक बात कह रहा हूँ, मैं कितना बकाया है वो छोड़ दीजिए, बट मैं ये कह रहा हूँ कि कुछ करोड़ तो उन्होंने अभी भी देने हैं।
KRK hold
तो मैं सिर्फ पहले ये बता रहा हूँ आपको कि हमारी दोस्ती कैसी है।
सर, एक बार ये जरा चेक दिखा दीजिए थोड़ा सर, थोड़ा
खाली होल्ड करके रखिए ना, बताने
दिखा दिया,
होल्ड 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 कर लीजिए, होल्ड कर लीजिए
थोड़ी दो
हाँ दिखा दिया, लीजिए।
सर, जरा लेफ्ट टू राइट कर दे, फेस पे आ रहा है आपके।
थोड़ा सा नीचे आपका फेस पे आ रहा है, थोड़ा सा नीचे। हाँ।
हाँ हाँ
जी।
ठीक है जी, ओके। अब जो है अजय जी के मैसेज पे जाते हैं। सबसे पहले उन्होंने एक ऑफिशियल मैसेज दिया है, official statement on the whole issue. This is what he said. I have been a part of the Indian film industry for the past 25 years and have been associated with over 100 films. My father was a professional action director and I have an emotional connection with this industry. It therefore pains me to see that people like Kamaal R. Khan are holding the film industry to ransom by spreading negativity about films to extort money from producers. It is very sad that people from our own industry are supporting such elements and spoiling the ethos of the film industry. I would strongly demand that this be thoroughly investigated by competent authorities to clarify if Karan Johar was indeed involved. आने दे रे।
पहले तो अजय जी जो कह रहे हैं, अगर वो ये, हाँ, तो पहले तो जो अजय जी कह रहे हैं अगर मैं सही आदमी नहीं हूं तो फिर उन्होंने दो फिल्मों में मेरा फाइनेंस लेके मेरे साथ फिल्म क्यों बनाई, नंबर 1। नंबर 2, वो कह रहे हैं कि उनका इमोशनल कनेक्शन है फिल्म इंडस्ट्री के साथ। जी नहीं ajay devgn साहब, आपका इमोशनल नहीं है, आपका सिर्फ पैसे का कनेक्शन है। वो ऐसे कि एक्शन जैक्शन के प्रोड्यूसर हैं, उनको बेचारों को बुढ़ापे में तकरीबन 25-30 करोड़ का नुकसान हुआ, आपने एक रुपया वापस किया है क्या उनको? पावर शुरू हुई थी, फिरोज नडियाडवाला पावर से आज तक इतनी प्रॉब्लम में है कि ऑलमोस्ट क्लोज पे है, उनको एक रुपए की हेल्प की है क्या आपने? या किसी और फिल्म इंडस्ट्री के कोई डायरेक्टर, कोई प्रोड्यूसर, किसको हेल्प की है? तो आपका इमोशनल कनेक्शन कैसे है? तो आपका इमोशनल कनेक्शन नहीं है, आपका मनी कनेक्शन है, क्योंकि इंडस्ट्री ज्वाइन करने से पहले आप 2 रुपीज पीपल थे और आज आप बिलियनर है, तो ये आपका इंडस्ट्री से कनेक्शन है। ये ajay devgn साहब को मेरा रिप्लाई है। अब आते हैं कुमार मंगत साहब के पास। मैं कुमार मंगत जी का वीडियो प्ले करके वर्ड बाय वर्ड आप लोगों को उसका रिप्लाई देना चाहूंगा। पहले एक छोटी सी बात और मैं यहां क्लियर कर दूं, शायद आप लोगों
हाँ शुरू।
को अंदाजा भी नहीं होगा कि एक्चुअली कुमार मंगत साहब और ajay devgn साहब करना क्या चाह रहे थे, उन्होंने ये सब किया क्यों है। पहले ये मैं आपको जरा थोड़ा सा डिटेल में बता दूं। अगर आप लोगों को याद है तो एक दफा पहले ये हो चुका कि शाहरुख खान की फिल्म और सन ऑफ सरदार साथ में रिलीज हुई थी। सन ऑफ आप लोग थोड़ा उधर से पीछे से आ जाओ ना भाई, दरवाजा खोल के खड़ा ना हो के पीछे उस तरफ से आ जाओ। तो जिस वक्त सन ऑफ सरदार रिलीज हो रही थी और शाहरुख खान की फिल्म थी यशराज जब तक है जान, यश चोपड़ा साहब मर गए थे, पूरी इंडस्ट्री ने रिक्वेस्ट की थी ajay devgn साहब से कि वो डेट शिफ्ट कर ले, उन्होंने नहीं की थी। ये उनका इंडस्ट्री के साथ इमोशनल कनेक्शन है। चलो खैर, वो उनकी मर्जी है।
उन्होंने एक कोई मुझे ज़्यादा पता नहीं क्योंकि मैंने कभी ऐसा केस लड़ा नहीं है। उन्होंने यशराज पे एक केस किया था जिसको ये कहते हैं कि कंपटीशन में जब आप कंपटीशन कर रहे हो तो आप कोई ऐसी नीति नहीं अपना सकते जो फेयर ना हो। ये उन्होंने केस किया था यशराज पे, जो बाद में ये हार गए थे। यहां जो वो करना चाह रहे हैं एक्चुअली उसका रीजन ही यही है कि वो अपनी बंदूक मेरे कंधे पर रख के karan johar को निशाना बनाना चाहते हैं। वो वही जो जो पैतरे उन्होंने उस वक्त आजमाए थे वही वो दोबारा करना चाहते हैं कि वो कोर्ट में जाए और कोर्ट में ये साबित करे कि देखें karan johar ने कमाल खान को पैसे दिए और हमारे खिलाफ ये ये किया और ये फेयर नहीं है, कंपटीशन में ये फेयर नहीं है। तो उनका निशाना कोई और है, बट वजह सिर्फ वो मुझे बीच में घसीट के तब karan johar को निशाना बनाना चाहते हैं, वो डायरेक्ट karan johar को निशाना नहीं बनाना चाहते। तो अगर वो कोर्ट में, और यही उन्होंने लिखा, अथॉरिटी जो है वो यही है कि भाई वो वहां जाएंगे, केस करेंगे और वो उसको इन्वेस्टिगेट करे कि क्या वाकई ही karan johar ने ऐसा कोई काम किया है जो कंपटीशन एक दोनों का हो रहा है उसमें फेयर नहीं है, तो karan johar कहीं गलत है क्या। एक्चुअली ये एक वजह है इस चीज़ को लाने की। अब इसके आगे का मैं आपको उनका पूरा सुना के तब रिप्लाई करता हूं वर्ड बाय वर्ड। अरे भाई इधर को आ जाओ ना, दरवाजा बंद कर लो यार, इधर को आ जाओ ना आप।
1-2 मिनट इनको जो है अंदर आ जाओ ना, पीछे आ जाओ, अपने जगह सेटल हो जाओ, आ जाओ।
हाँ हाँ इधर को आ जाओ, इधर को आ जाओ, एक मिनट बंद कर लेते हैं, आ जाओ, नो प्रॉब्लम, पीछे को आ जाओ यार।
हाँ, एक बार ही कर आ जाओ, आ जाओ। वहाँ उस तरफ ही कैमरा लगाना लगा लो ना, उस तरफ है ना, राइट साइड पे थोड़ा दूर।
अब मैं आपके लिए प्ले करता हूं, आप सुन लीजिए, गौर से सुन लीजिए आप लोग। कुमार मंगत साहब मुझे फोन करते हैं और जैसे हम रोजाना नॉर्मल बात करते हैं, as a close friend, as a close friend मैं उनका फोन उठाता हूं।
हाँ सरकार।
सरकार जी कैसे हो?
फर्स्ट क्लास। कहाँ, कहीं बाहर गए थे?
हाँ, मैं बाहर गया था।
सर स्पीकर जी, स्पीकर है क्या?
आज ही आए?
निकल आया।
अच्छा, हाँ, बीच में न्यूज थी टाइम्स ऑफ इंडिया में, दो फिल्मों की ना, क्या क्या नाम था एक वो।
मैंने कहा कहीं बाहर गए थे आप?
हाँ, अपना सिटी और हाफिज।
ये हमने सुना है, हम सब ने सुन लिया।
जी एक मिनट,
हाफिज कौन सी वो है वो अवतार
मैं वर्ड बाय वर्ड रिप्लाई करता हूं।
हाँ, उसी के लिए गया था।
करेक्ट ना?
हाँ, उसी के लिए गया था।
अच्छा, तो उसमें किसको ले रहे हैं?
बता रहा हूँ आपको, एक हफ्ते भर में देता हूँ न्यूज, गुड न्यूज देता हूँ।
दो फिल्मों की जो उनकी शुरू होने वाली उसकी बात कर रहे हैं हम लोग।
Very good, super.
बहुत बढ़िया भाई।
और भाई जी अपना क्या कल क्या डाल दिया आपने
मैंने क्या डाल दिया कल?
shivaay का? आपने क्यों ऐसा काम करते हो?
कहाँ डाल दिया मैंने?
अरे ट्विटर पे डाला
कल तो नहीं मैंने कुछ किया।
कल परसों को डाला था ना कि अपना karan johar का आपने कुछ लिखा कि पहले लिखा उसके नीचे डाला shivaay का कि हिम्मत वाला 2 है ऐसा कुछ।
अच्छा, हिम्मत वाला टू।
अब वो मुझे कह रहे हैं कि भाई मैंने उनकी फिल्म को हिम्मत वाला 2 क्यों कहा, और वो ये भी कह रहे हैं कि पहले karan johar की आपने तारीफ की और उसके बाद फिर shivaay को कहा कि हिम्मत वाला 2 है। मुझे वो बात याद भी नहीं थी, उस दिन की वो बात भी नहीं थी, शायद उससे 2-3 दिन पहले की बात थी। तो मैंने कहा कि अच्छा ये 2-3 दिन पहले की बात है। मैंने कहा कि ये 2-3 दिन पहले की बात है, और मैंने हंस के और जो खाली मजाक में था। उसके बाद
क्या करते हो आप? अरे इतना karan johar को क्यों फेवर कर रहे हो आप?
अच्छा, अब वो कह रहे हैं कि ऐसा क्यों कर रहे हो आप, इतना karan johar को फेवर क्यों कर रहे हो आप। यानी अगर मैंने karan johar के लिए कुछ अच्छा लिखा था तो वो ये कह रहे हैं कि मैं karan johar को क्यों फेवर कर रहा हूं। इसका मतलब आप समझिए, इसका मतलब ये है कि आप मेरे क्लोज दोस्त हो, मेरे भाई हो, आप karan johar को फेवर क्यों कर रहे हो? आप karan johar के बारे में गलत कहिए, आप karan johar की फिल्म के बारे में गलत कहिए, उनका मतलब जो है वो इस बात का ये है। इसके आगे चलते हैं।
वो तो 2-3 दिन पहले की बात है, कल का कहाँ है वो?
नहीं मेरे को कल अपना मैंने कल देखा तो मैंने देखा, मैं था नहीं ना, कल देखा मैंने।
2 दिन पहले की बात है, 2 दिन पहले की बात।
अरे क्यों अपना karan johar को इतना फेवर कर रहे हो?
<laughs> फेवर कहाँ? फेवर नहीं कर रहा हूँ मैं।
हाँ
karan johar की
ये तीसरी बार वो कह रहे हैं कि क्यों karan johar को इतना फेवर कर रहे हो। मैं कह रहा हूं कि मैं karan johar को फेवर नहीं कर रहा हूं। मेरा अभी भी यही रिप्लाई है कि मैं karan johar को फेवर नहीं कर रहा हूं।
के बारे में क्या बोला? karan johar की फिल्म के बारे में थोड़ा मैंने बोला।
नहीं अब उसके ऊपर karan johar की फिल्म के लिए आपने लिखा ना, अच्छा लिखा, लेकिन आपको shivaay को बीच में घुसेड़ने की जरूरत क्या है?
हाँ?
मैं कह रहा हूं कि मैंने karan johar के बारे में कोई बहुत अच्छा नहीं लिखा है। वो कह रहे हैं नहीं, karan johar के बारे में आपने अच्छा लिखा और आप shivaay को उसके साथ क्यों लिख रहे हो। मैंने उनको ये कहा कि शायद वो ज़रूर आगे पीछे होगा, मैंने एक साथ shivaay और karan johar की फिल्म ae dil hai mushkil की बात नहीं की। वो फिर भी यही कह रहे हैं। अब फिर
घुसेड़ने की जरूरत क्या है shivaay को?
नहीं, shivaay का अलग ट्वीट था कहीं और, karan johar का अलग ट्वीट था, दोनों अलग अलग थे, एक साथ में तो था ही नहीं।
हाँ एक साथ आगे पीछे था, ऊपर नीचे था।
वो कह रहे हैं ऊपर नीचे कहीं लिखा था आपने, मैंने कहा साथ में नहीं था।
था नहीं, ऊपर नीचे shivaay के साथ अदम का तो ट्वीट कभी
अरे अभी यार, अभी ऐसा तो मत करो ना, मतलब अब करण जौहर को आपने गोदी ले लिया क्या?
जो
वो कह रहे हैं कि क्यों आप करण जौहर की तारीफ कर रहे हो, करण जौहर को आपने गोदी ले लिया क्या? मतलब यह है, फिर यहाँ यही वही बात है जो क्लोज फ्रेंड्स में होती है कि भाई आप मेरे दोस्त हो तो आप करण जौहर की तारीफ क्यों कर रहे हो, करण जौहर की फिल्म के बारे में अच्छा क्यों कह रहे हो।
ठीक है, क्या करे, करण जौहर का थोड़ा सा तो करना पड़ता है ना।
क्या क्या अरे ऐसा मत करो ना यार, मतलब देखो आप अपने हो, मतलब अच्छी बात थोड़ी है।
नहीं नहीं, अच्छी बात।
वो कह रहे हैं कि भाई आप हमारे हो, आप करण जौहर के बारे में अच्छा कह रहे हो, ये अच्छी बात बिल्कुल भी नहीं है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि करण जौहर की अगर फिल्म अच्छी भी है, उनका ट्रेलर अगर मुझे अच्छा भी लगा है, तो मुझे उनके ट्रेलर को ख़राब ही कहना है क्योंकि मैं कुमार मंगत का दोस्त हूं। और अगर उनका ट्रेलर ख़राब भी है तो मुझे उनके ट्रेलर को अच्छा ही कहना है क्योंकि मैं उनका दोस्त हूं, मैं करण जौहर का दोस्त नहीं हूं।
KRK ji, sorry to interrupt, ये वही वीडियो है जो हम सब जगह पे चला रहे हैं, ये वही ऑडियो है, सेम ऑडियो, ये ऑडियो क्लिप है हमारे पास।
जी वही जी जी।
इसके अलावा कोई इंफॉर्मेशन आप अगर
नहीं नहीं नहीं, मैं यही कह रहा हूँ,
बेसिकली सर ना
नहीं सर,
उसके
सब
आपने KRK आपने जो
हाँ बिल्कुल, ये
लाइव चल रहा है ना, तो हम
एक्सप्लेन नहीं, आपने जो एक्सप्लेन किया ना वो बात हम समझ गए कि मैं उनके साथ, आप
ऑडियो है, समझ गए।
एक
उनके, हाँ
हाँ हाँ,
आधे मिनट का और बाकी है, खत्म।
बिल्कुल
हाँ ठीक है।
हाँ, आप आधे मिनट तक और वेट कीजिए ना।
नहीं, लाइव चल रहा है ना, थोड़ा शॉर्ट
क्योंकि हाँ, नहीं, live, it's going live now.
अच्छा लाइव है? नहीं नहीं, मुझे नहीं पता था कि लाइव किया हुआ आपने। okay
okay,
उसका तो फेवर, थोड़ा तो मैं फेवर करूंगा ही, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, उसका फेवर तो मुझे करना ही पड़ेगा भाई।
point to point brief में।
जो आदमी
अब ठीक है, चलिए।
उसको।
तो मैं अगर आप ये नहीं करना चाहते, मैं डायरेक्ट आपको बता देता हूं। वो कह रहे हैं कि भाई करण जौहर की फिल्म को जो ट्रेलर है बाकी क्रिटिक ने देखो कितना बुरा कहा है और आप अच्छा क्यों कह रहे हो। यानी ajay devgn और कुमार मंगत साहब का मतलब ये है कि क्योंकि मैं उनका दोस्त हूं तो अगर करण जौहर का ट्रेलर अच्छा भी है तो मुझे उसके बारे में बुरा कहना चाहिए। अगर वो एथिक्स की बात कर रहे हैं तो वो अपनी फिल्म के बारे में बात कर सकते हैं कि हमारी फिल्म के बारे में आप अच्छा कहिए, बुरा मत कहिए, ये मैं मानने वाली बात है। बट ये कहना कि करण जौहर की फिल्म के ट्रेलर को क्योंकि बाकी क्रिटिक्स ने बहुत बुरा कहा है आप भी उसको बुरा कहिए, ये सही कैसे है, ये एथिकली कैसे करेक्ट है? उसके बाद भी मैंने कहा कि मैं नहीं कर रहा हूं। उन्होंने कहा, मैंने अब यहां जो 25 लाख वाली बात है वो मैं क्लियर कर दूं, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि मेरे क्लोज दोस्त हैं और मेरे ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं, वो प्रेशर डाल रहे हैं कि आप क्यों कह रहे हो, तो मेरे पास एक एक्सक्यूज मुझे चाहिए थी। वो एक्सक्यूज ये थी कि यार, और उससे पहले मैं एक बात और भी बता दूं कि उससे पहले जब shivaay का ट्रेलर आया, वो आगे ये बात कह रहे हैं, मैंने उसको कहा कि ब्लॉकबस्टर होगी ये फिल्म, ये बहुत अच्छी ट्रेलर है, बहुत ज़बरदस्त है। उन्होंने मुझे उस वक्त फ़ोन किया और उन्होंने कहा very good, thank you very much.
तो मैं उनसे ये जानना चाहता हूं कि जब मैंने उसको अच्छा कहा था, क्या उन्होंने मुझे 25 लाख रुपए दिए थे? क्या मैंने पैसे लेकर उनके ट्रेलर को अच्छा कहा था? नहीं कहा था। ठीक है। इसके बाद अब वो कह रहे हैं आगे कि भाई मैंने उनको टालने के लिए ये बोला, एक्सक्यूज देने के लिए कि भाई दोस्त है, मैं ये तो नहीं कह सकता दोस्त को कि नहीं यार मैं तुम्हारी फिल्म के बारे में अच्छा नहीं बोलूंगा, मुझे पसंद आए या नहीं आए। मैंने उनको टालने के लिए ये बोला कि यार मुझे karan johar ने 25 लाख रुपए दिए हैं, तो इसलिए मैं उनको फेवर करना पड़ रहा है। और एक बात और मैं बता दूं कि यहाँ बात सिर्फ फेवर की हो रही है, यहाँ कोई रिव्यू की या किसी चीज़ की बात नहीं है, ये सिर्फ फेवर की है कि भाई मैं फिल्म के बारे में, ट्रेलर के बारे में अच्छा कह रहा हूँ या बुरा कह रहा हूँ। तो मैंने ये सिर्फ टालने के लिए उनको कि
लेकिन उसी के अगले बात उन्होंने एक बात बोली है कि मैं भी कुछ पैसा भेज
हाँ,
दिस मैं आ रहा हूँ, मैं उस पर आ रहा हूँ।
दूं। हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है।
तो उन्होंने कहा कि अच्छा मैं भी पैसे भेज देता हूँ और आप, इसका मतलब यह है कि मैं पैसे भेज देता हूं और आप karan johar की फिल्म के बारे में बुरा कहिए और shivaay के बारे में अच्छा कहिए।
लेकिन इससे साफ इंटेंशन
मैंने उन
आपका
जाहिर हो रहा है कि आपने पैसा लिया है। वो जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ बात का जो आप दो बातें आपने बोली हैं, हाँ,
सुनिए सुनिए, पहले बात सुन लीजिए, पहले पूरा सुन लीजिए, फिर आप अपने सवाल पूछ लीजिए, नो प्रॉब्लम। उसके बाद मैंने कहा कि सर मुझे पैसे नहीं चाहिए, तो अगर मुझे पैसे लेने होते तो मैं बोलता कि ठीक है सर भेज दीजिए। मैंने कहा सर मुझे पैसे नहीं चाहिए, आपसे मेरी दोस्ती है, मैं आपका फेवर ऐसे ही करूंगा, बट इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि भाई मैं karan johar के अच्छे ट्रेलर को ख़राब कहना शुरू कर दूंगा, क्योंकि कुमार मंगत जी मुझे ये चाहते हैं या ajay devgn ये चाहते हैं कि मैं उनके ट्रेलर को ख़राब कहूँ। ये यहाँ तक क्लियर है। आगे मैं बताता हूँ, ये karan johar साहब को किसने कहा कि मैं फिल्म प्रमोशन के पैसे नहीं लेता? मैंने कब कहा ये? और कौन सा वेबसाइट है, कौन सी पीआर एजेंसी है बॉम्बे में जो फ्री में काम करती है? मेरा एक वेबसाइट है KRK box office, जिसमें 15 लोगों की टीम काम करती है और जिनकी तनख्वाह हम लोग देते हैं और वो पैसा प्रोड्यूसर से ही आता है, वो मैं अपनी जेब से नहीं देता। मैंने कोई खैरात खाना नहीं खोला हुआ, चैरिटी नहीं खोली हुई है हमने। अरे यार बंद कर दो यार, जरा यार बंद कर दो, बहुत बाहर से आवाज़ आ रही है। हमने, मैं अब आपको फिल्में गिनवा देता हूं। हमने फिल्मों का प्रमोशन किया, जैसे वन नाइट स्टैंड का हमने प्रमोशन किया, हमने शोरगुल का प्रमोशन किया, हमने देसी कट्टे का प्रमोशन किया, हमने हिमेश की जो फिल्म आई थी अभी क्या नाम था, तेरा शुरू 2, उसका प्रमोशन किया। और हमारे पास एग्रीमेंट है, हमने किसी से 10 लाख लिए, किसी से 12 लाख लिए, किसी से 15 लाख लिए। तो हम तो प्रोफेशनल एजेंसी हैं, हम तो बिल्कुल पीआर के पैसे लेते हैं, हम फ्री में क्यों करेंगे?
KRK जी, यानी जो वो 25 लाख की बात जो कही गई थी वो मजाकिया अंदाज में आपने उनको कह दी।
वो मैंने उनको टालने के लिए, मजाकिया नहीं, टालने के लिए एक एक्सक्यूज था।
उसके बाद नहीं।